कि नमस्कार साथियों कि शित्कालिन सत्र का आज प्रथम दिवस है यह सत्रम महत्पपुन इसलिए है क्योंकि 15 अगस के पहले हम मिले थे 15 अगस को आज़ादी के 75 वर्ष पुर्ण हुई है और अब हम अम्रुत काल की यात्रा में आगे बढ़ रहे हैं एक ऐसे समय हम लोग आज मिल रहें जब देश को हमारे हिंदुस्तान को जी ट्विंटी की मेजबानी का अवसर मिला है विश्व समुदाय में जिस प्रकार से भारत का स्थान बना है जिस प्रकार से भारत से अपेक्षाएं बड़ी हैं और जिस प्रकार से भारत विश्विक मंच पर अपनी भागिदारी बढ़ाता जा रहा है ऐसे समय है यह जी ट्विंटी की मेजबानी भारत को मिलना एक बहुत बड़ा आउसर है यह जी ट्विंटी समीट यह सिर्फ एक डिप्लोमाटिक इवेंट नहीं है लेकिन यह जी ट्विंटी समीट एक समगर रुप से मैं भारत के सामर्थ को विश्व के सामने प्रस्तित करने का आउसर है इतना बड़ा देश, मदर अब डेमोक्रेसी, इतनी विविदता है इतना सामर्थ, पूरे विश्व को भारत को जानने का बहुत बड़ा आउसर है और भारत को पूरे विश्व को अपना सामर्थ जताने का भी बहुत बड़ा आउसर है पिछली दिनों मेरी सभी दल के अधिक्षों से बहुत ही सानुकुल बातावण में चर्चा हुई है सदन में भी इसका प्रतिविम जुरुन नजर आएगा सदन से भी वही स्वर उठेगा जो भारत के सामर्थ को दुनिया में प्रस्तूत करने के लिए काम आएगा इस सत्र में देश को विकास की नई उचाईयों पर ले जाने के लिए बर्तमान वैश्वित परिस्तितियों में भारत को आगे बढ़ाने के नई अवसर उन सब को ध्यान में रख करके कई महत्वपून निर्णई सत्र में करने का प्रयास होगा मुझे विश्वास है कि सभी राजरितिक दल चर्चा को और मुल्लिवृद्धी करेंगे अपने विचारों से निर्णईों को नई ताकत देंगे दिशा को और स्पस्त रूप से उजागर करने में मदद करेंगे पार्लामेंट के इस ट्रम का कारकाल का जो समय अभी बचा है मैं सभी पार्टी के लीडर्स को और सभी फ्लोर लीडर्स को बहुती आगरह करना चाहता हूँ कि जो पहली बार सदन में आये हैं जो नए सांसद है जो युवा सांसद है उनके उजवल भविश्य के लिए और लोकतंत्र की भावी पीड़ी को तयार करने के लिए हम जादा से जादा अवसर उन सब को दें चर्चावों में उनका भागीदारी बढ़े पिछले दिनों करीब करीब सभी दलों के किसी ने किसी सांसद से मेरी अनपचारीक मलागा दे जब भी हुई है एक बात जुरूर सब सांसद कहते हैं कि सदन में होहला और फिर सदन सगित हो जाता है उससे हम सांसदों का नुक्षान भावत होता है युवा सांसदों का कहना है कि सत्र न चलने के कारण चर्चा न होने के कारण हम जो यहां सीखना चाहते हैं हम जो समझना चाहते हैं क्योंकि यह लोकतंत्र की बहुत बड़ी विश्विवद्याले है हम उससे अच्छूत रह जाते हैं हमें वो सभवागे नहीं मिल रहा है और इसलिए सदन का चलना बहुत जरूरी है यह सभी दल के युवा सांसोदों का खास तोरे पर स्वर निकलता है शक्राण संस्धारे अजसराएं मैं समधता हूँ कि और विपक्ष कि जो सांसोदों न का भी यह कहना है कि डिवेट में हमें बोलने का अशसर नहीं मिलता है उसके कारण सदन सगीद हो जाता है उसके कारण होवला होता है उसके कारण हमें बहुत नुक्षाल होता है मैं समझता हूँ कि सभी floor leaders, सभी party leaders हमारे इन सांसोदों की वेदना को समझेंगे उनके विकास के लिए देश के विकास में उनके सामर्थ को जोड़ने के लिए उनका जो उत्सा है, उमंग है, उनका जो तजुर्वा है उन सबका लाब देश को मिले, निर्णव में मिले, निर्णे प्रक्रियाओं में मिले ये लोग तंत्र के लिए बहुत आवश्चक है मैं बहुत ही आंग्रह के साथ, सभी दलों से, सभी सांसदों से इस सत्र को और अधिक productive बनाने की दिशा में सामुहिक प्रयास हो इस सत्र में एक और भी सवभाग्य है कि आज पहली बार हमारे उपराश्पती जी राज सभागे सभावती के रूप में अपना कारकाल प्रारंब करेंगे उनका यह पहला सत्र होगा और पहला दीन होगा जिस प्रकार से हमारे राश्पती द्रवपदी मुर्मुजी ने भारत की महान विरासत हमारी आदिवासी परंपराओं के साथ देश को गवरों बढ़ाने में बहुत बड़ी भूमिका निभाई है उसी प्रकार से एक किसान पुत्र उप्राश्पती पत्र और आज राज सभागे सभापती के रूप में देश के गवरों को बढ़ाएंगे सांसदों को प्रेरित करेंगे प्रोथ्साहित करेंगे उनको भी मेरी तरफ से मैं अनेक अनेक शुपकावनाय देता हूं बहुत बहुत धन्यवाद सात्यों नमस्कार झाल